दुनिया भर में फैले कोरोना वाइरस का कुहराम जारी दुनिया में अब तक 213 देश कोरोना संक्रमन की चपेट पे और पिछले 24 घंटे में 2,36,000 नए मामले सामने आए जबकि 5,468 लोगों की मौत हो गए कोरोना संक्रमन के आँखों पर नज़र रख रही वेबसाइट कोरोना मीटर के अनुसार दुनिया में 1,41 लाग से जादा लोग संक्रमन थे इसके साथ ही अब कोरोना का नया एपिसेंटर दूसरे देश बनते जा रहे इसी कड़ी में कोरोना वायरस को लेकर इरान के स्वास मंत्राले ने बेहद ही भयावा खुला सा किया इरान की राश्यूपती हसन रुहानी ने शनिवार को कहा कि 25 मिलियन यानी धाई करोड इरानी कोरोना वायरस से संक्रमत हो गए और साड़े तीन करोड अन्य लोगों को वायरस की चपेट में आने का खत्रा मंडरा रहा है रुहानी ने कहा कि ये आकड़े स्वास मंत्राले की एक नई रिपोर्ट पर आधारत है किया पर आपको एक जानकारी देते चलें कि एरान की आबादी कुल आठ करोड है और मध्यपूर्वी देश इरान महमारी से सबसे ज़ादा प्रभावित रुहानी ने भाशन में कहा कि हमारा नुमान है कि अब तक 25 मिलियन इरानी इस वारस से संक्रमित हो चुके है और लगभग 14,000 लोग अपनी जान गवा चुके है कुल दो लग से अधिक लोग अस्पताल में भरती बतादी की कुरोना वारस की मार जिंदेशों पर सबसे ज़ादा पड़ी उनमें से एक इरान भी रुआनी के इस खुलासे से दुनिया सन और आलोचुकों का कहना है कि इरान सरकार लगातार कुरोना के खत्रे को कम करके दिखाती रहे 19 वरवरी को पहली गोश्णा में सरकार ने लोगों से कहा था कि वो वारस से ख़बरायन है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला अली खामनेई ने भी इरान के दुश्पनों पर खत्रे को बढ़ा चड़ा कर दिखाने का आरोप लगा था तो आप समझ सकते हैं कि क्या हाल कर दिया है कोरोना ने छोटे देशों का और इसके साथ ही साथ कई रिसर्च खतरनाक संकेत दे रहे और कह रहे हैं कि मौत काकडा अभी आगे और बढ़ेगा और करोणों में होगा देखना होगा कि आगे करोणा और क्या क्या करता है